आई और बेहनों, विकास तभी होता है जब द्यापार कारोबार बढ़ता है, ये तभी बढ़ता है जब शान्ति होती है, जे उनकी सुरक्षा होती है, ये चौकिदार जारखन के देश के चप्पे-चप्पे की सुरक्षा को लेकर चौकनना है। कॉंग्रेस और महा मिलावड्यों के राज में यहां क्या स्थिती थी, वो भी याद करिये। यहां उमाचन साहुजी बैठे हैं, कैसे इनको नक्षलियों के डर से अपना गाउं तक छोड़ना पड़ा था। ऐसे सैकड़ों हजारों लोग हैं, जिनका जीवन, जिनके सपने हिंसा ने तबाह किये हैं, लेकिन साथियों आज परिस्तित्यां बदल गई हैं। डर के कारण जो गाउं सुने हो गए थे, वहां लोग अब लोटने लगे हैं, जिन गाउं में कभी लाल आतंक दिखता था, वहां अब गुधिया बल की लोशनी पहुत रही हैं। मोटर गुआ गाडियां आने जाने लगी हैं। नक्सल प्रभावितिन इलाकों में उमा चरण जैसे हमारे अनेक साथिये और हमारे आदिवस्दी भाईयों भेनों, हमारे दलिद भाई भेने और समाज के पिछड़े लोगों के हग दिलाने के लिए लड़ते रहना यही एक सबक हमने सिका है, ऐसे तमाम साथियों सुर्क्षा बलो के हमारे जवानों और सईदों को मैं सीज जुका करके नमन करता हूँ